एक समय था जब पड़ोसी इस रास्ते पर चला था कि अपनी नाक कटे तो कटे, भारत का शगुन बिगड़ना चाहिए। लेकिन अभी परिस्थितियाँ ठीक ऐसी हो गई हैं कि आउट ऑफ कंट्रोल हो गई हैं और Pakistan को बहुत मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है। Pakistan के ऊपर गाज सा गिरा है टीटीपी का और क्या चित्राल में पाकिस्तानी हेडक्वार्टर पर कब्जा हो गया है? पाकिस्तानी सेना के साथ क्या कुछ बड़ा हो रहा है? जानेंगे चित्राल में आखिर क्या चल रहा है और क्यों एक दिन के बाद दूसरे दिन कांड पे कांड हो रहे हैं। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं torkham बॉर्डर पर भी हंगामा हो रहा है और इन सब के बीच में जहां Pakistan में ये सब चीज़ें हो रही हैं तो वहीं डीआरडीओ ने आखिर कौन सी नई चीज़ उतार कर चाइना को टेंशन दे दी है। आजकल इसरो और डीआरडीओ दोनों ही कुछ ऐसा ही कर रहे हैं। क्या है टाइप भी एच डी एस जिसके परीक्षण से भारतीय सेना बेहद खुश है? जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। हमने हाल ही में सुना था कि चित्राल में कुछ हुआ था। पाकिस्तानी सेना की तरफ से एक बयान जारी किया गया और कहा गया कि हाँ, चित्राल में कुछ पंगे हुए हैं और इन पंगों की वजह से चार हमारे सैनिक ऊपर चले गए हैं। हालांकि कहते हैं कि जो बताया जा रहा है पाकिस्तानी आईएसपीआर के द्वारा, उससे कहीं अधिक की हानि हुई है। कहा तो ये भी जा रहा है कि यहाँ पर बंधक तक बना लिए गए थे। अब बंधक बनने के बाद छुड़ाया नहीं छुड़ाया उसका कोई भी डिटेल निकल कर नहीं आया। लेकिन चित्राल के बाद जो ये torkham बॉर्डर को बंद कर दिया गया है, torkham बॉर्डर को बंद किए हुए आज सातवां दिन हो गया है और सातवें दिन के हालात ऐसे हैं कि जो घरेलू मार्केट है वो भी बर्बाद हो रहा है। अफगानिस्तान और Pakistan के बीच इस torkham बॉर्डर से ही माल आता था जाता था और अभी क्या सीन हो गया है, अभी सीन ये हो गया है कि जो टमाटर थे, जो कच्चे माल थे, वो ट्रकों में पड़े पड़े सड़ गए, खराब हो गए और ऊपर से खुद Pakistan के अंदर भी चीज़ों के दाम बढ़ रहे हैं और अफगानिस्तान के अंदर भी चीज़ों के दाम बढ़ रहे हैं, क्योंकि दोनों ही तरफ से व्यापार को इस वक्त बंद रखा गया है। वहाँ अफगानिस्तान के लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि torkham बॉर्डर को खोलो, तुमने torkham बॉर्डर को क्यों बंद कर दिया है। हालांकि अफगानिस्तान की तरफ से अब ये कहा जा रहा है कि हम अब चाबहार वाले रूट को ही इस्तेमाल करेंगे अफगानिस्तान का पूरी दुनिया में कहीं भी व्यापार करने के लिए, हम torkham को अब इस्तेमाल नहीं करेंगे। हालांकि फिर भी तालिबान की जो मिनिस्ट्री है एम ओ आई सी, Ministry of industry and commerce वो कह रही है कि किसी भी तरीके से torkham बॉर्डर को खोलो। वहाँ जो प्रदर्शनकारी हैं दोनों तरफ ही हैं और दोनों तरफ प्रदर्शनकारी कह रहे हैं अफगानिस्तान की सरकार को भी और Pakistan की सरकार को भी कि torkham बॉर्डर को खोल दो, हमारे व्यापार को क्यों रोक रहे हो, ये सही नहीं हो रहा है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं आर्टिकल। खैर, torkham बॉर्डर का प्रॉब्लम तो अभी सॉल्व नहीं हुआ, लेकिन Pakistan के ऊपर एक के बाद एक हमले जरूर शुरू हो चुके हैं। एक बार को ये भी आरोप लगा कि अफगानिस्तान से भारत आ रहे ट्रक को जलाया गया। तालिबान और Pakistan में जंग जैसे हालात हो गए हैं। स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख सकते हैं। Pakistan और अफगानिस्तान के जो शासक हैं उनके ऊपर तनाव तो एकदम चरम पर पहुंच ही गया है। torkham सीमा पर गोलीबारी, चित्राल में टीटीपी के कई गांवों पर कब्जा करने के बाद पाकिस्तानी सेना भी बौखला गई। अब चौतरफा जमीन से घिरे अफगानिस्तान के भारत संग होने वाले व्यापार को भी कहा जा रहा है निशाना बनाया जा रहा है। अफगानिस्तान के विदेश मंत्रालय ने कहा है कि बलूचिस्तान में भारत जा रहे एक अफगानी ट्रक और उसमें सवार व्यापारियों पर पुलिस चेक पोस्ट के पास हमला किया गया। तालिबान ने इस घटना को लेकर चेतावनी भी दे दी गई। यही नहीं, कहा जा रहा है कराची पोर्ट पर अफगानिस्तान के कई कंटेनर सामानों को भी पाकिस्तानी सरकार जबरन जब्त कर रही है, जबकि Pakistan का दावा है कि जो भी सामान हमने पकड़ा है ये संवेदनशील सामान है, हम इसको ऐसे नहीं भेज सकते हैं। खैर, इन दोनों में बातचीत की कोशिश हो रही है, लेकिन बातचीत सफल नहीं हो रही है। उल्टा क्या हो रहा है? उल्टा ये हो रहा है, जो सोशल मीडिया पे खबर आ रही है उसके अनुसार चित्राल आर्मी हेडक्वार्टर को घेर लिया है टीटीपी के लोगों ने। ये जो स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस वीडियो को सोशल मीडिया पर शेयर किया जा रहा है। फिलहाल यहाँ पर ये वीडियो तो नहीं है, पर उसके स्क्रीनशॉट हैं। उस वीडियो में ये बताया जा रहा है कि चित्राल में जो आर्मी हेडक्वार्टर है उसे कब्जे में ले लिया गया है। वैसे स्क्रीन पर India टुडे की इस रिपोर्ट को भी आप देख सकते हैं। अब यहाँ हालात तो ख़राब ज़रूर हैं। 2023 की ही बात करें तो 2023 में 200 पाकिस्तानी सेना बताया जा रहा है कि सिर्फ इन आतंकी हमलों में ही मारे गए हैं और अभी भी ये लड़ाई चालू ही दिख रही है। लड़ाई का अभी अंत होता हुआ नहीं दिख रहा है। खैर, उम्मीद है कि जल्द ही ये लोग अपने मामलों को निपटा लेंगे, क्योंकि जितना ज़्यादा ये खींचेगा Pakistan के लिए उतना ही ज़्यादा टेंशन बढ़ेगा। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं भारत दूसरी तरफ अपने एक परीक्षण में लगा हुआ है। आजकल ना भारत अपने आप को पूरी तरीके से मजबूत कर रहा है। अगर युद्ध की बात हो तो युद्ध के लिए अपने आप को तैयार कर रहा है। जो तैयारियां हैं वो तैयारियां देखकर आपको ऐसा ही लगेगा। अब ऐसी बातें क्यों कही जा रही है, तो सबसे पहले हमने देखा बॉर्डर इलाकों पर भारत ने बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने शुरू कर दिए जो पहले कभी नहीं बनाए जाते थे, और कई सारी नई चीज़ों का शिलान्यास भी किया गया। अभी जो टनल का काम था, जो उस टनल के बारे में भी कहा जा रहा है कि जल्द ही वो कंप्लीट होने के कगार पर पहुंच जाएगा। अभी जो टनल का काम था, ये टनल का काम अरुणाचल प्रदेश में, उसका भी काम काफ़ी हद तक पहुंच चुका है। इसके अलावे स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख सकते हैं, न्योमा एयरफील्ड, इसको बनाने में 200 का खर्चा आएगा और भारत ने इस प्रोजेक्ट के ऊपर अपना काम भी शुरू कर दिया है। बॉर्डर से लगते कई सारी चीज़ों को भारत मरम्मत कर रहा है। 2900 करोड़ रुपए बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन को खर्च करने के लिए दिए गए हैं। तो सिर्फ रास्ता और सड़क ही नहीं बल्कि हथियारों के लिए भी भारत तैयारी कर रहा है। अब मान लीजिए कि सड़क का रास्ता बंद हो गया, तब क्या बचता है? तब बचता है हवाई मार्ग, और हवाई मार्ग से क्या बड़े-बड़े वजन वाले चीज़ों को पहुंचाया जा सकता है। इसी के लिए इंडियन एयरफोर्स ने एक परीक्षण किया एक नए सिस्टम का, और ये नया सिस्टम जिसे कहा गया type B heavy drop system, ये कार्गो एयरक्राफ्ट से गिरने वाले सिस्टम है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, इसे पैराशूट के जरिए गिराया गया। 20 टन का सामान इसके जरिए गिराया गया, जिसमें एक जीप है और पूरी की पूरी जीप इस पूरे सिस्टम के अनुसार बड़े आराम से अपने निर्धारित जगह पे उतरी। इस सिस्टम का इस्तेमाल करने के लिए सी सेवेंटीन और सी वन थर्टी का इस्तेमाल किया जाएगा। 2018 से भारत इस तरीके का सिस्टम बनाने में लगा हुआ था और आखिरकार भारत को सफलता मिली। खैर, इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।